आदरणीय सम्मानीय अधिवक्ता श्रीमान अजय टंडन जी, आपको संतोष कुमार का नमस्कार। वकील साहब, आपने मेरे पिछले वीडियो का जो जवाब दिया है, मेरे नाम से जवाब दिया है, मुझे खुशी है कि आपने मेरी बातों को गंभीरता से लिया है। तकलीफ इस बात की है वकील साहब कि अभी भी आप अपने उसी ट्रैक को कंटिन्यू बनाए हुए हैं जो कहीं भी एक आप जैसे शख्सियत के लिए वो शोभा नहीं देता है। वकील साहब, मेरे आप काफ़ी लंबे वक्त से सहारा या अन्य जो कंपनियां हैं, जो धोखाधड़ी के करने वाली जो कंपनियां हैं, आप उसके खिलाफ लगातार अभियान चला रहे हैं, लगातार आप यूट्यूब पर वीडियो बना रहे हैं, शेयर कर रहे हैं। मैंने कभी उस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। वकील साहब, मैंने प्रतिक्रिया उस वीडियो पर दी जिस वीडियो के माध्यम से आपने सहारा के कार्यकर्ताओं और निवेशकों से सहारा प्रमुख को जेल भिजवाने के लिए चंदे की मांग, यानी सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा याचिका दायर करने के एवज में आप सहारा के निवेशकों और कार्यकर्ताओं से चंदा की मांग की। मैं उस वीडियो पर अपनी प्रतिक्रिया दी, उस वीडियो पर मैंने आपको कमेंट किया, उस वीडियो के के माध्यम से मैं आपसे रूबरू होने का प्रयास किया। वकील साहब, सबसे पहले आप एक चीज़ जान लीजिए कि आपका जो वीडियो मेरे नाम से आया है, आपने मुझे जो कहा है मैं उसे आपको दिखा रहा हूँ, और जो हमारे दर्शक हैं, जो हमारे श्रोतागण हैं, जो हमें देख रहे हैं, उनको भी इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि इन्होंने जो कहा है, ये देखिए
मेरे प्रिय सहारा ग्रुप के निवेशक एवं कार्यकर्ता भाइयों और बहनों,
सभी आप देखेंगे, ये यूट्यूब पर इनका है। इन्होंने
मैं Ajai Tandon, Advocate सुप्रीम कोर्ट, ईमानदार भारतीय पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष।
इन्होंने मेरे नाम से एक वीडियो बनाया है जिसमें ये मेरा परिचय करा रहे हैं अपने फॉलोअर्स से, अपने लोगों से कि मैं सहारा का निवेशक हूं या सहारा का एजेंट हूं या कुछ और। खैर, एक बार फिर मैं स्पष्ट कर देता हूं वकील साहब, या जो हमें जानना चाहते हैं, जो मेरे बारे में जान रहे हैं, मैं एक बार फिर से क्लियर कर देता हूँ, मैं सहारा का निवेशक ही नहीं बल्कि सहारा को काफ़ी करीब से जान रहा हूँ, काफ़ी, चूँकि मैं मेरे परिवार में पिछले 27-28 सालों से जो है सहारा में निवेश किया जा रहा है, सहारा से पैसे लिए जा रहे हैं, मेरा खुद का पैसा सहारा में लगा हुआ है और जिस तरह के बाकी अन्य निवेशकों का पैसा फंसा हुआ है, मेरा भी पैसा फंसा हुआ है। लेकिन बात होनी चाहिए तो स्पष्ट बात होनी चाहिए, खुल के बात होनी चाहिए। वकील साहब, कुछ कुछ ऐसे बात आपने मेरे नाम से बनाए गए वीडियो में कहे हैं, बिहार के किसी जगह के का जिक्र किया है या और भी JHARKHAND का जिक्र किया है, INDIA NEWS VIRAL के का जिक्र किया है, सब कुछ सही है। क्रांति देश में जब जब लिखी गई है बिहार से ही लिखी गई है। पत्रकारों की बात करें, देश के नामी गिरामी पत्रकार भी बिहार से ही है, JHARKHAND से ही है। तो वकील साहब, आप इन बातों को कहकर लोगों को दिग्भ्रमित ना करें, मुद्दे की बात करें। आप जिस तरह से आरोप लगातार लगा रहे हैं सहारा के ऊपर में, और आपके आप उसको पूरी तरह से डिक्टेट नहीं कर पा रहे हैं, आपको डिक्टेट करने के लिए हाथों में सहारे की आवश्यकता पड़ रही है। आप पेपर लेके बैठते हैं, पेपर में आपके पास फैब्रिकेटेड पूरा प्रकरण लिखा रहता है, आप उसको रट देते हैं, आप पढ़ देते हैं, आप बोल देते हैं, लेकिन कभी भी आप उस पर गहन अध्ययन करके कोई तथ्य अगर आप रखते वकील साहब तो मैं आपका कायल होता। लेकिन आप, आपने कहीं भी किसी भी वीडियो में आप मुझे ये बता दीजिए कि आपने तथ्य पर बात की है, आप सिर्फ सहारा को गाली देने का काम कर रहे हैं। मैं आपके किसी वीडियो पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दिया था वकील साहब, आप देखे होंगे। लेकिन जिस, जिस वीडियो में आपने चंदे की बात की है, जिस वीडियो में आप सहारा के निवेशकों से, सहारा के कार्यकर्ताओं से आप चंदा की, की मांग की है कि सुप्रीम कोर्ट में केस लड़ने के लिए आप लोग मुझे मदद कीजिए। वकील साहब, आप इंसाफ दिलाने की बात करते हैं तो इंसाफ दिलाने के लिए चंदा तो हमें लगता है कि कोई जरूरी है। और आप राष्ट्रीय ईमानदार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वकील साहब, आपको चंदा नहीं मांगना चाहिए था। मुझे तकलीफ इसी बात की, की हुई। दूसरी बात कि जिस सुब्रत राय को, मतलब जिस सहारा प्रमुख सुब्रत राय को माननीय कोर्ट ने अभी दोषी करार नहीं दिया है, आप उन्हें जिस तरह के शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं, मेरा वीडियो उस पर भी केंद्रित था। आपने कहा कि मेरा सहारा से भावनात्मक अटैचमेंट है, मेरा ही नहीं वकील साहब, मैं बार बार कह रहा हूं, मैं एक अभियान चलाया है, आखिर क्यों नहीं चले अभियान? अभियान क्यों नहीं चलना चाहिए? पिछले आठ साल से क्या हो रहा है? आपने कभी ये बात SEBI से पूछा? आप माननीय सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, आपने कभी कोर्ट में इसको लेकर के कभी सवाल किया कि आखिर आठ साल से हो क्या रहा है?
सहारा अगर गलत तरीके से पैसे लिए हैं तो उसका उसका जांच से संबंधित कभी आपने बात की है वकील साहब? क्षमा करेंगे वकील साहब, मैं आपसे उम्र में काफ़ी छोटा हूं, आपसे तजुर्बे में काफ़ी छोटा हूं, लेकिन मुझे मजबूरन आपको ये बात बताना पड़ रहा है वकील साहब कि आप जो भी बात करें फैब्रिकेटेड बात ना करें, आप तथ्य के आधार। वकील साहब, मैंने उस वीडियो के माध्यम से आपसे बस यही गुजारिश की थी कि आप सहारा प्रमुख के लिए जिस तरह के अमर्यादित भाषा का प्रयोग लगातार अपने वीडियोज के माध्यम से करते चले आ रहे हैं, कृपया वह ना करें, क्योंकि उन्होंने पिछले 42 सालों के दौरान 12 लाख लोगों को सीधा रोजगार उपलब्ध कराया है। साथ ही हिंदुस्तान के छोटे-छोटे निवेशकों को बचत करना भी सिखाया है। इसका प्रमाण मुझे या आपको देने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैं निवेशक हूं, आप देख सकते हैं मैंने जो निवेश कर रखा है सहारा की योजनाओं में, आम जो निवेशक हैं उसकी उ, उ, उसकी उन्हीं की तरह मैंने भी निवेश कर रखा है, मेरे भी पैसे सहारा में है। इसका मतलब क्या मैं सहारा गाली देना शुरू कर दूं? मामला कोर्ट में विचाराधीन है, मामला न्यायपालिका के पास में है, न्यायपालिका के पास में है। यही कारण है कि आज कोई Sahara SEBI प्रकरण में कुछ भी बोलना नहीं चाह रहा है। लेकिन आप तो बंधे हुए नहीं हैं, आप तो सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, आपको तो इस बात पर खुलकर बात करनी चाहिए। आपको सुप्रीम कोर्ट में इस बात का याचिका दायर करना चाहिए, आखिर इस मामले में अब तक हुआ क्या है। वकील साहब, मैं बार-बार कह रहा हूं कि आप मुझसे काफ़ी श्रेष्ठ हैं, ज्ञान में भी आप मुझसे काफ़ी श्रेष्ठ हैं, लेकिन मैं भी पत्रकार हूं, आप भी लोकतंत्र का एक स्तंभ है, मैं भी लोकतंत्र का एक स्तंभ हूं। क्यों नहीं लोकतंत्र का ये दो स्तंभ मिलकर इस मामले पर कुछ बोला जाए। किसी को गाली दे देना, किसी को अपमानित कर देना, इतने दिनों में अगर ये प्रकरण चल रहा है तो अपमानित तो वो हो ही चुके हैं, करोड़ों निवेशक उनको गाली दे ही रहे हैं जिस तरह से आप दे रहे हैं। लेकिन अगर इस बीच में कुछ ऐसी बात होने हो जाए जिससे कि कुछ लगे कि भाई कोई तो सोच रहा है, लेकिन आप कंटिन्यू गाली दिए जा रहे हैं, आप कंटिन्यू उनको अमर्यादित भाषा का प्रयोग, देश के सबसे बड़े बेईमान विजय माल्या तो देश के सबसे बड़े हिमायती थे, नीरव मोदी देश के सबसे बड़े हिमायती थे, मेहुल चौकसी सबसे बड़े हिमायती थे। वकील साहब, सहारा के बारे में पूरा जानिए, मैंने स्टडी की है, मैं लगातार सहारा को जानने का प्रयास किया हूं, उसके बाद ही justice for Sahara, save Sahara, save Sahara deposit, save Sahara अभियान का शुरुआत किया हूं।
आपको बता देते हैं वकील साहब कि इस अभियान से अब देश जुड़ने लगा है, देश के निवेशक जुड़ने लगे हैं, जो सहारा जो कार्यकर्ता है वो जुड़ने लगे हैं। मैं आपको कहीं से गलत नहीं कर रहा हूं, बस सिर्फ आपसे गुजारिश इसी बात का किया हूं कि आप जो फैब्रिकेटेड जो एजेंडा लेकर बैठते हैं और उसे पढ़ डालते हैं, आप समझिए आपने जिस तरह की बातें कही है तो आप जरा सोचिए वकील साहब, आप हाथ में लेकर के आप सीधे सीधे सहारा पर आरोप लगा रहे हैं कि चालीस हजार करोड़ वापसी को लेकर SEBI ने उस पर आरोप लगाए थे। महोदय, आप मेरे नाम से बनाए गए उस वीडियो में कहा है कि विवाद सहारा रियल एस्टेट और सहारा फाइनेंशियल कॉरपोरेशन के तहत तीन करोड़ निवेशकों से जुटाए गए चालीस हजार करोड़ वापसी को लेकर है। माननीय महोदय, सबसे पहले आप वरिष्ठ अधिवक्ता हैं, आपको इस बात की पूरी पड़ताल कर लेनी चाहिए कि विवाद में चालीस हजार करोड़ कहीं है ही नहीं। Sahara finance Sahara India financial corporation का इस विवाद से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। महोदय, जहां तक मैंने इस प्रकरण की पड़ताल की है तो मुझे पता चला है कि Sahara India financial corporation limited भारतीय रिजर्व बैंक के गाइडलाइन पर चलने वाली योजना थी। आप पता कर लें वकील साहब, आप कुछ भी बोल देते हैं, आपके पास लिखा हुआ मतलब फैब्रिकेटेड पूरा तथ्य दे दिया जाता है, आप उसको बोल डालते हैं, आप उसके बाद भरपेट गाली दे डालते हैं। आप जान लीजिए कि सहारा इंडिया फाइनेंशियल की आप उस वीडियो की मैं बात कर रहा हूँ जिस, जिसमें आपने मुझे संबोधित किया है, उसमें आपने फाइनेंशियल और सहारा इंडिया रियल एस्टेट का जिक्र किया है, जबकि फाइनेंशियल कॉरपोरेशन की जो बात आ रही है वो आरएनबी मतलब भारतीय रिजर्व बैंक के गाइडलाइन पर चलने वाली योजना थी वकील साहब, और उसके तहत वो 2008 में ही भारतीय रिजर्व बैंक ने आरएनबीसी एक्ट को बंद करने का की, की बात की कही थी। और आप जिस वक्त मैं स्कूली शिक्षा ले रहा था वकील साहब, उस वक्त आपकी वकालत पूरे चरम पर होगी। ये प्रकरण नब्बे का दशक याद कीजिए, आपको अच्छी तरह से याद होगा। मैं जब इस पूरे प्रकरण में जब उतरा तो मुझे जब उसका डाटाबेस निकाला तो मुझे ये पता चला कि नब्बे के दशक में एक रात में सत्तर हज़ार कंपनियां, नॉन बैंकिंग कंपनियां जो वो बंद हुई थी वकील साहब, आपको भी पता होना चाहिए। सारे जो कंपनियां थी जिसमें जो बड़ी बड़ी कंपनी जेबीजी, हेलियस, विजिलेंट, संचयनी और भी कई तरह कंपनियां थी, मुझे उतनी उतना याद भी नहीं है, लेकिन उस वक्त दो कंपनियां ऐसी थी जो आज भी मार्केट में बनी हुई है। महोदय, वो कंपनी थी पीयरलेस और सहारा।
आरबीआई ने कहा था दोनों को कि आप 2015 तक निवेशकों के भुगतान कर दो। मतलब सोचिए 2008 का डिसीजन और 2015 तक आरबीआई ने सब दो, दोनों कंपनियों को समय दिया, दोनों कंपनियों ने भुगतान सुनिश्चित करवाई अपने एक एक जमाकर्ताओं की। वकील साहब पता कर लीजिए, मैं आपको जो भी बोल रहा हूं आप सारी पड़ताल कर लीजिए, उसके बाद फिर मैं तैयार हूं, आप जहां मुझे बुलाइएगा, जहां शास्त्रार्थ करने बुलाइएगा, मैं वहां आने को तैयार हूं वकील साहब, और अपने खर्चे पर आऊंगा। लेकिन पूरी तथ्यों आपके हाथ में जो लिपलेट है उसको छोड़िए, उसको भूलिए। आप तो आप तो ज्ञानी पुरुष हैं, आपको तो हर एक, जब चूंकि आप इस केस को लड़ने का मन बना रहे हैं, पूरी, पूरी योजना तैयार कर रखे हैं, तो आप इस चीज़ को जानिए कि जब 2008 में भारतीय रिजर्व बैंक ने देश के सभी नॉन बैंकिंग कंपनियों से आरएनबीसी एक्ट बंद करने की बात कही थी, उस वक्त सहारा की भी जो योजनाएं चलती थी Sahara India financial corporation limited के तहत, उस सारी योजनाओं को सहारा आर भारतीय रिजर्व बैंक के कहने पर सहारा ने भुगतान शुरू किया। और आपको यह जानकर हैरान हो, हैरानी होगी वकील साहब कि सहारा इंडिया के एक एक दफ्तर में भारतीय रिजर्व बैंक के ऑडिटर खुद से विजिट करके एक एक जमाकर्ताओं के सत्यापन करने के बाद उन्हें भुगतान सुनिश्चित कराया और 2012 में भारतीय रिजर्व बैंक ने सहारा को क्लीन चिट दिया था। आप जानकारी लीजिए वकील साहब, पता कर लिए आरबीआई से। लेकिन ये फैब्रिकेटेड एजेंडा छोड़िए वकील साहब। आप चलिए अब आप बात करते हैं 2012 के बाद, चूंकि जब आरबीआई से क्लीन चिट मिल चुका था सहारा को, देखिए वकील साहब आप कहें कि आप फिर सहारा के बारे में बोल रहे हैं, लेकिन मैं सहारा को पड़ताल कर रहा हूं, पड़ताल करने के बाद ही इस अभियान से जुड़ा हूं वकील साहब। मैं भी पत्रकार हूं, मेरा भी फर्ज बनता है, जिस तरह से आप न्यायपालिका के प्रतिनिधि हैं, मैं भी आम लोगों का प्रतिनिधित्व कर रहा हूं। मैं भी पड़ताल करने के बाद पूरी रिपोर्ट तैयार किया हूं और देखिए मेरे पास भी है, लेकिन मैं फैब्रिकेटेड नहीं, मैं पूरा एजेंडा लेकर आया हूं। आपको जवाब जो देना है मैं उस, उसे लेकर के आया हूं, मेरे पास कोई फैब्रिकेटेड नहीं है। मैं पॉइंट बाय पॉइंट आपको सारी बात बताऊंगा वकील साहब, ताकि आप कुछ भी कहें तो उसको कहने से पहले आप सोच लें वकील साहब। तो चलिए 2012 के बाद अब चूंकि सहारा का पैरा बैंकिंग डिवीजन जो चलना था, तो पैरा बैंकिंग डिवीजन चलाने के लिए सहारा ने फिर रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के माध्यम से OFCD कम फुल्ली डिबेंचर की योजनाएं लाई। आप उसको भी देख लीजिए, ये भी आपको मिल जाएगा। उसके तहत Sahara India real estate corporation और Sahara India housing investment corporation limited की योजनाएं लेकर के सहारा ने लाई। उसके तहत एक साल से लेकर पंद्रह साल की स्कीम जहां तक मुझे याद है, क्योंकि उस वक्त मैंने भी निवेश किया था वकील साहब, तो साढ़े नौ परसेंट सालाना वार्षिक दर से लेकर ग्यारह साढ़े ग्यारह परसेंट तक के सालाना वार्षिक दर पर पैसे सहारा ने निवेशकों से लिया था या ले भी रहा था। इसी बीच देखिए वकील साहब, सबसे पहले तो मेरे पास कोई कागज नहीं है, मैं सारा स्टडी करने के बाद पढ़ के आपको बता रहा हूं। आपको लग रहा होगा कि मैं सहारा से मतलब काफ़ी प्रभावित हूँ, प्रभावित नहीं हूँ, मैं पूरे एक एक चीज़ आपको पॉइंट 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 करके आपको बता रहा हूँ। वकील साहब, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप पढ़िए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इस बातों को समझ के पढ़िए, क्योंकि आज संतोष से आप जीत जाइएगा, लेकिन आगे जब सुप्रीम कोर्ट में सहारा के खिलाफ खड़ा होइएगा तो ऐसी बात नहीं है कि वहाँ आपके सामने संतोष खड़ा रहेगा। वहाँ संतोष से बड़े-बड़े जो विद्वान हैं जो इस केस को स्टडी कर रहे हैं, इस वो उनसे आपका सामना होगा वकील साहब। तो आप जाइए, कोई आपत्ति नहीं, आप उस, लेकिन इन चीज़ों को जानकर जाइए, फैब्रिकेटेड चीज़ की बात मत कीजिए। 2012 के में सहारा ने अपने सहारा इंडिया रियल एस्टेट और सहारा हाउसिंग इन्वेस्टमेंट के तहत संचालित होने वाली योजनाओं को उस वक्त वो बॉन्ड जारी किया करती थी एक साल से लेके पंद्रह साल की योजनाओं के लिए। तो उस बॉन्ड को जारी करने के लिए सहारा ने अपने सभी योजनाओं को से लिस्टिंग शेयर मार्केट में लिस्टिंग कराने के उद्देश्य से SEBI के पास आवेदन दिया था और सहारा ने ही आवेदन में अपने तीन करोड़ निवेशक होने की बात का जिक्र किया था। वकील साहब, आप बार बार कह रहे हैं SEBI ने पकड़ा है, SEBI ने कुछ भी नहीं पकड़ा है। सहारा ने खुद अपने निवेशकों की सूची SEBI को दी थी। आप पता कर लीजिए वकील साहब, मैं अभी भी कह रहा हूं, आप पता कर लीजिए। सहारा खुद से SEBI के पास में गई थी, सहारा प्राइम सिटी के नाम से उसको लिस्टिंग कराने के लिए, जिसमें कि सहारा लाइफ भी थी। तो सहारा के, के निवेशकों का जो सूची देखकर SEBI के एक अधिकारी, चाहे वो किस कारण से उन्होंने ऐसा किया ये पता नहीं, SEBI के वेबसाइट पर उन्होंने अपलोड कर दिया कि सहारा के सारे निवेशक फर्जी हैं, सहारा में काला धन होने का उन्होंने आशंका जताया और सहारा के मामले को माननीय अदालत में यह कहकर पेश कर दिया गया कि सहारा के सारे निवेशक फर्जी हैं, सहारा में काला धन है। अदालत को मजबूर होकर SEBI की बात माननी पड़ी, क्योंकि SEBI जो है वो भारत सरकार की एक गवर्निंग बॉडी है। लेकिन सच्चाई यह है कि SEBI का काम सिर्फ और सिर्फ शेयर मार्केट को रेगुलेटर करने का है। माननीय महोदय, मैं बार बार तथ्यों की बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि सहारा खुद से SEBI के पास लिस्टिंग, सहारा प्राइम सिटी को लिस्टिंग कराने के लिए गई थी तीन करोड़ निवेशकों की सूची के साथ और अपनी सारी योजनाओं के माध्यम से। लेकिन SEBI के जो, जैसे पहले बता चुका हूँ कि दुर्भावना से ग्रसित कहें या भूलवश कहें या अज्ञानतावश कहें, SEBI के किसी अधिकारी ने वेबसाइट पर सहारा के निवेशकों को फर्जी बताकर अपलोड कर दिया, जिसके, जिस पर सहारा ने आपत्ति जताई और विवाद वहां से शुरू हुआ। विवाद शुरू होते होते आज विवाद इस स्तर पर पहुंचा है कि अब जो है इस ये न्यायपालिका तक को अभी वक्त लग रहा है इस मामले को पर फैसला देने में। तो माननीय महोदय, पड़ताल के क्रम में जब हम आगे बढ़ते तो ये मतलब इस पूरे प्रकरण में जब मैं अध्ययन किया तो ये पाया कि SEBI के कि जो SEBI ने जब सहारा के निवेशकों की को जो सूची मिली थी, सूची के आधार पर उसने जब SEBI ने निवेशकों को ये पत्राचार किया निवेशकों के साथ में, तो से मतलब निवेशकों का जवाब SEBI के पास नहीं आया। महोदय, यहाँ भी मैं आपका थोड़ा सा ध्यान को केंद्रित करना चाहूँगा। चूँकि उस वक्त के दौर में जब केवाईसी अनिवार्य नहीं हुआ करता था, ना बैंक में ना पोस्ट ऑफिस में, मिल गया तो अच्छी बात, ना मिली तो अच्छी बात, लेकिन प्रक्रिया शुरू हो गई थी, प्रक्रिया शुरू हो गई थी। तो केवाईसी नहीं मिलने के कारण जो SEBI ने जिस पत्राचार किया था, कहीं हो सकता है कि एड्रेस ना मिला हो। देखिए, ये जांच की विषय है, मैं बार बार कह रहा हूँ, इस पर जांच हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है। ये जो मतलब पैनिक हो गया है, बिल्कुल पैनिक हो गया है, तो हम तो इस सारी बात को लगातार जांच भी कर रहे हैं। सहारा के जो अखबारों में विज्ञापन आ रहे हैं उस उसके उसके स्रोतों से भी पता कर रहे हैं, सहारा के कार्यकर्ताओं से पता कर रहे हैं, सहारा के निवेशकों से पता कर रहे हैं। हम पड़ताल कर रहे हैं वकील साहब, मेरे पास कोई फैब्रिकेटेड एजेंडा नहीं है। और आपने जिस जिस तरह से आपने जो जितने अपने वीडियो में बताए हैं वकील साहब, मैं एक एक चीज़ का आज जवाब दे देता हूँ कि हर चीज़ को आप जानिए। एक गलत तरीके से धन उगाही का आरोप SEBI ने लगाया, सुप्रीम कोर्ट ने उस पर उसको सहारा प्रमुख को सुप्रीम कोर्ट ने अपना अपनी बात रखने के लिए तीन तीन मौके दिए, लेकिन सहारा प्रमुख उन ये बार बार यही कहते रहे कि मुझे मार्केट से पैसे उठाने का अधिकार आरओसी ने दिया है, आरओसी से भी आरओसी से रिपोर्ट ले। देखिए ये लड़ाई यही है। और SEBI बार बार सुप्रीम कोर्ट को यह क, कह, कहती रही कि सहारा ने हमें दस्तावेज नहीं दिए। माननीय महोदय, सहारा ने दस्तावेज नहीं दिए तो बार बार जो ये दावे किए जा रहे थे कि 125 ट्रकों में भरकर SEBI मुख्यालय में दस्तावेज भेजे गए हैं, वो क्या हैं? आपको जांच करानी चाहिए थी या नहीं? आपने ये भी कहा है कि सीडी माननीय कोर्ट को उपलब्ध कराया गया, सीडी कोर्ट में खुली नहीं। आज के दौर में, टेक्निक के दौर, दौर में क्या ये संभव है? सीडी कोर्ट में खुली नहीं, 125 ट्रकों के दस्तावेज आप खोलेंगे नहीं, जो निवेशकों की सूची सहारा ने आपको दी थी तीन करोड़ की, वो आप देखेंगे नहीं, उसे आप मानेंगे नहीं, वो सारे फर्जी हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, उस पर भी बात हो जानी चाहिए। हर चीज़ पर आप बिना तथ्य के वकील साहब आप बोले चले जा रहे हैं, बोले चले जा रहे हैं, बोले चले जा रहे हैं। क्योंकि आप, मैं बार बार कह रहा हूँ, आप उम्र में और तजुर्बे में काफ़ी अनुभवी हैं, काफ़ी बड़े हैं, ज़रा इन सब बातों को गंभीरता से लीजिए वकील साहब। मैंने जिस तरह से आरएनबीसी एक्ट सहारा इंडिया फाइनेंशियल से लेके अभी सहारा से विवाद तक मैं पहुंचा हूं। अब मैं आपका ध्यान जिस तरह से आपने करंट हालात पर बताया है कि अभी फिर जो है सहारा, तो आपने कहा है वकील साहब, देखिए जो आपके आप ही के वीडियो के आधार पर मैं बता रहा हूं कि चार करोड़ चार करोड़ निवेशक जो फिर से आपने कहा है कि Sahara India credit cooperative society के माध्यम से चार करोड़ निवेशकों को सहारा ने 8,600 करोड़ का फिर चूना लगाया और क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी में फिर से उन्होंने धोखाधड़ी किया। यह आरोप आपने अपने वीडियो के अंतिम में लगाया है। क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी की, की बात आपने कही है। वकील साहब, मैं सिर्फ और सिर्फ Sahara SEBI विवाद पर बात कर रहा हूँ। मैं अभी क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी की तरफ नहीं गया हूँ, क्योंकि क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है वो अभी हाल हाल में ही अभी वहाँ विवाद शुरू हुआ। मैं उस पर भी अपने एक दो वीडियो में बात, बात करूँगा। मैं बस सिर्फ इतना जानना चाहता हूँ वकील साहब कि बाईस हज़ार करोड़ सहारा ने दिए हैं या नहीं दिए हैं, आप ये बता दीजिए मुझे। आप तो सुप्रीम कोर्ट में बैठते हैं, आप वहाँ जाते हैं, वहाँ वहाँ की गतिविधियों पर आप और सहारा पर काफ़ी पैनी निगाह रख रख रहे हैं। आप खाली मुझे इतना बता दीजिए कि सहारा ने SEBI Sahara SEBI अकाउंट में बाईस हज़ार करोड़ रुपए जमा कराए हैं या नहीं। अगर नहीं कराए हैं तो मैं आपको आज वादा करता हूं कि मैं आज के बाद से वीडियो बनाना बंद कर दूंगा। मैं आज के बाद से Justice For Sahara अभियान बंद कर दूंगा।
मैं आज के बाद से सहारा प्रकरण में कुछ भी बोलना बंद कर दूंगा। वकील साहब, अगर उन्होंने बाईस हज़ार करोड़ रुपए जमा करवाए हैं तो आखिर सुब्रत राय सहारा भगोड़ा तो है नहीं, है तो हिंदुस्तान में ही। आप जांच कराकर बाईस हज़ार करोड़ रुपए भी अगर आपके बनते हैं तो आप ले लीजिए, लेकिन जांच तो करवा दीजिए वकील साहब। उस पर आपने कभी कोई वीडियो बनाया? उस पर आपने कभी कोई निवेशकों का जो है मार्गदर्शन किया? वो पैसे किसके हैं? SEBI के तो पैसे हैं नहीं, हैं तो सहारा के ही पैसे। उन्होंने निवेशकों के जो पैसे सहारा ने लिए, वकील साहब, जिस वक्त से SEBI और सहारा प्रकरण शुरू हुआ, आपको पता होना चाहिए वकील साहब कि सहारा एक साल से लेकर के पंद्रह साल की योजनाएं चला रही थी। प्रकरण शुरू हुई, सहारा के प्रति लोगों में भ्रम की स्थिति बनी, कुछ लोग पैसे निकाल लिए, कुछ लोग लोन ले लिए। कुल मिलाकर के सहारा में जो बार बार दावा कर रही कि मेरा डबल भुगतान हो जाएगा, मेरा डबल भुगतान हो जाएगा, आपने कभी उनकी बात सुनी? वकील साहब, मैं बार बार अनुरोध कर रहा हूं। और आपने अभी जिक्र किया है कि 25 करोड़ निवेशक या कितना 10 करोड़ के निवेशक की बात की है। वकील साहब, 3 करोड़ सहारा इंडिया के जो Sahara Sebi विवाद के निवेशक और 4 करोड़ निवेशक सहारा क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के, दोनों मिला के होते हैं 7 करोड़। आप 10 करोड़ और 15 करोड़ की 12 करोड़ की बात कर रहे हैं वकील साहब, किसको आप बताने का प्रयास कर रहे हैं और क्या बताने का प्रयास कर रहे हैं? यही गलती SEBI के अधिकारी ने कर दी थी कि सारे निवेशक फर्जी हैं और अपने वेबसाइट पर जारी कर दिया और आज इतना बड़ा कोहराम मच गया पूरे देश में। क्या 2012 से पहले सहारा कभी इस तरह के विवाद में शामिल थी? क्या 2012 के पहले जो निवेशक थे उन्होंने कभी ऐसे आरोप लगाए थे? और अभी भी आरोप नहीं लग रहे थे, लेकिन विवाद इतना लंबा खिंचा गया। अगर विवाद पर सही समय पर बात हो गई रहती, सही समय पर इस पर काम हो गया रहता, सही समय पर जांच हो गई रहती वकील साहब, इतना मामला नहीं खींचता। और सहारा प्रमुख अभी इंडिया छोड़कर बाहर नहीं गए हैं, बाहर जाएंगे भी नहीं वो। आपको उनका, मैं बार बार उन उनका जो बात करता हूं, आपको लगता है कि मैं उन, उनसे प्रभावित, मैं प्रभावित, मैं क्या प्रभावित होऊंगा? प्रभावित तो उनसे पूरा देश है, पूरी दुनिया है। अरे आज किस्मत खराब है सहारा इंडिया परिवार का कि आज हम और आप जैसे लोग उन उन पर कीचड़ उछाल रहे हैं, उनको भला बुरा कह रहे हैं, उनको जो भी कह रहे हैं। आज किस्मत खराब है। ये सिस्टम की बात कर लेते हैं, सिस्टम में जो गलती है, कानून की जो पेचीदगियां हैं, आज उसी की मार सहारा झेल रही है। नहीं तो आज मेरी औकात नहीं थी कि मैं सहारा के बारे में बात कर सकूं। और आप तो खैर आप हैं, आप किसी को कुछ भी बोल सकते हैं, आप स्वतंत्र हैं, लेकिन ज़रा वकील साहब हर चीज़ की बात करें तो तथ्यों के आधार पर करें, हर चीज़ का समाधान है। लेकिन ये फैब्रिकेटेड, ये भी अच्छी तरह से मैं बता सकता हूँ वकील साहब कि आप तो इतने ज्ञानी हैं, इतने विद्वान, आपको तो पूरा प्रकरण, जब आप इस प्रकरण पे उतरे, जैसे मैं इस प्रकरण में उतरा हूँ, मैं पूरा एजेंडा लेके उतरा हूँ, आपको एक एक तथ्य का जवाब देने के लिए उतरा हूँ, और मैं मुंह से बोल देता हूँ, मैं आपको इसी तरह समझा सकता हूँ कि पूरे प्रकरण में कब कहाँ आरएनबीसी एक्ट का प्रॉब्लम आया, कौन सी कंपनी को कहाँ से लाइसेंस मिली हुई थी, किसके तहत वो गाइडलाइन होती थी, कौन इसका अथॉरिटी था, विवाद कहाँ शुरू हुआ प्राइम सिटी के लिए, तो सब कुछ मैं मुंह से आपको बता दे रहा हूँ वकील साहब। आप इतने बड़े मामले का केस लड़ने जा रहे हैं, इतने बड़े मामले पर आप हलफनामा देने जा रहे हैं, तो आपको तो याद रहना चाहिए था वकील साहब, क्योंकि एक ये तो आप जिस तरह से रटे रटे बात पढ़ रहे हैं, सहारा के चालीस हज़ार SEBI ने चालीस हज़ार करोड़ मांगे तो उसके पंद्रह हज़ार करोड़ निवेशक का कार्यकर्ता हैं, सब कुछ आप इसी तरह से बोले जा रहे हैं कि सहारा को सीडी नहीं, सहारा का सीडी सुप्रीम कोर्ट में नहीं खुला तो सहारा ने ये किया, तो सहारा आरोप की आप प्रमाण दीजिए। आप चूँकि दिल्ली में बैठते हैं, हम लोग तो छोटे शहर में बैठते हैं वकील साहब, वहीं SEBI का दफ्तर भी है, आप SEBI के किसी अधिकारी से जाके बात कर लीजिए और वो खाली बयान जारी करवा दीजिए। आज सहारा ने अप जिस तरह से SEBI ने अपने एक सौ चौवन कितना अखबारों में विज्ञापन दे दे करके भुगतान करना शुरू किया था, तो अब तक 106 करोड़ के आसपास में उन्होंने भुगतान किया है। और सहारा लगातार इन बातों को अखबार के माध्यम से प्रकाशित करवा रही है कि ये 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 चल रहा है, ये प्रकरण हो रहा है, इस इतना हमने दिया, इतना हमने दिया। अगर सहारा गलत है तो SEBI के किसी अधिकारी को इस पर आकर बात तो करनी चाहिए, देश को बताना तो चाहिए। वो नहीं आ पा रहे हैं, आप दिल्ली में बैठे हैं वकील साहब, आप तो SEBI के अधिकारी से खाली ये पूछ लिए कि सहारा ने बाईस हज़ार करोड़ रुपए सहारा SEBI अकाउंट में जमा करवाए या नहीं करवाए। सहारा ने अगर जमा करवा दिए तो आपने जांच क्यों नहीं शुरू करवाया? सहारा ने यहाँ तक कहा था वकील साहब, आप पता कर लीजिए, सहारा ने यहाँ तक कहा था कि अगर हमारे निवेशकों को लेकर आपके मन में शंका है, सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने कहा था, याचिका लगाई थी कि आधार कार्ड बनाने वाली एजेंसी को आप आ, हमारे यहाँ डिप्यूट कर दीजिए, मैं एक एक निवेशकों का केवाईसी अपडेट कराकर दे दूंगा। SEBI ने इनकार कर दिया था वकील साहब, आप पता कर लीजिए।
तो इस तरह से वकील साहब, मैं एक बार फिर से आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, गुजारिश करता हूँ कि आप फैब्रिकेटेड बातों के माध्यम से केवल गाली दे, देने का काम ना करें। आंकड़ों के आधार पर, तथ्यों के आधार पर, सबूतों के आधार पर आप आएँ। मैंने आपको जितना जितनी बातें बताई, आरएनबीसी एक्ट 2012 में सहारा का सहारा इंडिया रियल एस्टेट और सहारा इंडिया हाउसिंग इन्वेस्टमेंट में जाना, वहाँ से वही निवेशक गए थे जो सहारा के पहले से निवेशक थे, वही निवेशक गए थे। उसके बाद 2012 में सहारा का अपने स्कीमों के माध्यम से, सहारा प्राइम सिटी के माध्यम से SEBI के पास लिस्टिंग कराने तीन करोड़ निवेशकों के साथ जाना भी सहारा ही गई थी SEBI के पास, SEBI ने पकड़ा नहीं था। मैं आपको फिर कह रहा हूँ, SEBI ने नहीं पकड़ा था, आप पता कर लीजिए और आप प्रूफ कर दीजिए कि SEBI ने पकड़ा था, तो मैं फिर कहता हूँ मैं इस, इस अभियान को बंद करा दूंगा, मैं इस अभियान को बंद कर दूंगा, Justice For Sahara अभियान को। लेकिन तथ्य होनी चाहिए, तथ्यों के आधार पर बात होनी चाहिए। और अब इस मामले में जब तक मैं ये अभियान चलाऊंगा सिर्फ तथ्यों के आधार पर बात करूंगा। और अगर आपको मेरी बात से परहेज है वकील साहब, तो मैं भी एक पत्रकार हूं, तो मुझे ये बात कहने के लिए अकेला छोड़ दिया जाए। आप प्लीज़ अगर कुछ तथ्य के आधार पर बात लेकर आना चाहिए चाहेंगे तो आपका स्वागत है, लेकिन अगर तथ्यहीन और फैब्रिकेटेड इस तरह से लेकर के पढ़ करके बता दे रहे हैं वो वकील साहब प्लीज़ ना करें। आप शास्त्रार्थ करने मुझे बुला ले, मैं आ जाऊंगा। लेकिन मैं बिहार से बिलोंग करता हूं, मैं JHARKHAND से बिलोंग करता हूं, तो आपको ये इस बात का आभास होना चाहिए वकील साहब कि बिहार और JHARKHAND क्रांति ही ए, ए, करने के लिए जाना जाता है। यहाँ क्रांति ही पैदा होती है, यहाँ से क्रांति, यहाँ की क्रांति देश में सुनाई देती है। आज तक Sahara SEBI प्रकरण में किसी ने बात करने करना जरूरी नहीं समझा। जो सहारा के सुख के दिन के साथी थे वो भी किनारा करनी काट लिए। जो सहारा के सुख के दिन में जो सहारा से मिलने के लिए ललायत हुआ करते थे, आज उस कहीं आसपास नज़र नहीं आ रहे हैं। लेकिन ये बिहार और JHARKHAND, ये अब इस ये अभियान शुरू हो चुका है। आज हो कल हो, अब ये अभियान चलेगा वकील साहब। लेकिन आगे से आप ये बता दीजिए कि आपने अपने पूरे वकालत के करियर में कितने नॉन बैंकिंग कंपनियों में डूबे हुए निवेशकों के पैसे दिलाए हैं। आप बात करते हैं पीएसीएल, आप बात करते हैं अल्केमिस्ट, आप बात करते हैं, मैं उनकी बात नहीं करता हूं।
मैं बात करता हूं सहारा की, क्योंकि मैंने इसे स्टडी किया है और ये लगातार मैं देख रहा हूं क्या इस तरह से हो रहा है, इसलिए मैं वकील साहब यहाँ आपसे मैं चूंकि आपने अगर निवेशकों से पैसे नहीं मांगे होते, आपने अगर कार्यकर्ताओं से पैसे नहीं मांगे होते, आपने अगर उनको केस लड़ने की बात नहीं कही होती तो मैं इस प्रकरण में नहीं आता। आपने कहा कि देश के तमाम जनप्रतिनिधियों को, तमाम संवैधानिक पदों पर बैठे लोगों का आपने पत्राचार किया है, आप स्वतंत्र हैं, आप कर सकते हैं, मैंने कभी आपको कमेंट नहीं किया। लेकिन ये चंदा मांगने की बात, आपने 10 करोड़ निवेशक की बात कही, तो चलिए 10 करोड़ निवेशक अगर एक एक रुपये भी चंदा आपको दे देते हैं तो अच्छी बात है, आप उनसे लीजिए चंदा, लेकिन केस जिताने की गारंटी दीजिए, आप उनको पैसे दिलाने की गारंटी दीजिए। वकील साहब आप नहीं दिला पाएंगे, जब ये पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है तो आप नहीं दिला पाएंगे, ये मेरा दावा है। इस तरह से नहीं होना होना चाहिए वकील साहब। आप कुछ भी बात करें, एकदम टू द पॉइंट बात करें कि सहारा पहले गई थी SEBI के पास या SEBI ने पकड़ा सहारा को, इसको पहले क्लियर कीजिए। सहारा इंडिया फाइनेंशियल का इस विवाद से कोई लेना देना नहीं है। उसके बाद सहारा क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी का जो विवाद आया है वो विवाद क्षणिक है, क्योंकि सहारा ने बाईस हज़ार करोड़ रुपए वहाँ SEBI सहारा अकाउंट में जमा करवा दिए हैं, तो इसके कारण यहाँ पर पैसे की कमी हुई, निवेशकों का भुगतान प्रभावित हुआ, निवेशक जो उनको वहाँ जो लाइसेंस दिए गए हैं क्रेडिट कोऑपरेटिव के जो भारत सरकार राज जो कृषि विभाग के जो रजिस्ट्रार हैं, उन्होंने शिकायतों को देखते हुए तत्काल भुगतान करने होने तक उनके योजनाओं पर रोक लगाए जाने की बात कही है, बंद करने की बात नहीं कही वकील साहब। तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर पेश करने के कारण ही आज इतना बड़ा प्रकरण हुआ है वकील साहब। मैं उस प्रकरण को भी स्टडी करूंगा, उस पर उसके बाद फिर बात करूंगा। लेकिन वकील साहब मैं आपसे फिर से आपसे हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि आप बात करें, अच्छी बात है, आप बढ़िया से बात करें और खूब गाली दें सहारा प्रमुख को, जितनी गाली हो दें, लेकिन चंदा वाली बात आपने कही, चंदा मांग मांगने मांगा सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से लगातार आप गाली दे रहे हैं एक व्यक्ति विशेष को, तो ये थोड़ा पैनिक हुआ है। इसलिए मैं उस वीडियो में इस बात का जिक्र किया कि आप तो राष्ट्रीय ईमानदार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, तो ईमानदारी तो आपके अंदर कूट कूट कर भरी हुई है निश्चित तौर पर। तो आप दावे के साथ कहते हैं राष्ट्र भाई मैं, तो भाई ये चंदा लेने की बात कहाँ से आती है?
चलिए वकील साहब, मेरी बातों का आप थोड़ा भी बुरा नहीं मानेंगे। जो मैं जानता था, जो मैं स्टडी किया था, मैं आप तक उसको रखने का प्रयास किया और आगे आपको अगर अच्छा लगे तो आप मुझे फिर मेरा मार्गदर्शन करें, या मैंने जो भी बातें कही है आप उसको केवल पता करके आप उसी का जवाब दे दें कि जो मैंने कहा है 2000 आरएनबीसी एक्ट से लेकर सहारा क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी तक, पहले तो चालीस हज़ार करोड़ कहीं नहीं है, निवेशक सात करोड़ हैं, और ये जो आपने आरोप लगाया कि सीडी नहीं खुल रहा था, तो सब पूछना होगा आपको वकील साहब कि तेईस हज़ार करोड़ सहारा ने जमा करवाए या नहीं, बाईस हज़ार करोड़ जमा करवाए या नहीं करवाए, एक सौ पच्चीस ट्रकों में दस्तावेज सहारा ने दिए या नहीं दिए, सहारा के निवेशक क्या वाकई में दस करोड़ हैं, इन सब चीज़ों का पड़ताल करके ही आप वकील साहब आएँ, क्योंकि हम बिहारी हैं, हम JHARKHAND से हैं और हम एक पत्रकार हैं, तो हम तो इस बात को पता लगाएंगे ही और अपने माध्यम से इस अभियान को आगे बढ़ाएंगे भी। आप भी से भी गुजारिश रहेगी कि आप मुझे इस अभियान में साथ दें, न कि मुझे डिमोरलाइज करने का प्रयास करें, क्योंकि मैं तथ्य के आधार पर बात करूंगा, मैं फैब्रिकेटेड बात नहीं करूंगा। जय हिंद, जय भारत।